दोस्तों, जब घर में कोई सब्जी ना हो और नॉनवेज पनीर से भी कुछ अच्छा खाना हो जो बिना टमाटर प्याज के भी बन जाए, तो आप ये besan ki sabji ज़रूर बनाइएगा। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो besan ki sabji बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक कप बेसन ली है। बरसात का मौसम है तो हम इसे छान ले रहे हैं, जिससे इसमें गुठली ना रहे और गंदगी वगैरह हो वो निकल जाए। चालने के बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी, दो चुटकी हींग और आधा छोटा चम्मच नमक, एक चुटकी बेकिंग सोडा डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद हम इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे। सरसों या रिफाइंड कुछ भी ले सकते हैं, इससे कतली सॉफ्ट बनेगी, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होगी। तो बस तेल को हमें बेसन में अच्छे से मिला लेना है, मोयन लगा लेना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इनका आटा तैयार करना है। और देखिए, इस आटे को हमने ना तो ज़्यादा सख्त रखा है और ना ही बहुत ज़्यादा गीला, मुलायम आटा गूंथकर तैयार कर लिया है। अब हम इसके दो भाग कर लेंगे। एक भाग को हाथ में लेकर रोल करेंगे और इसकी लोई बना लेंगे और इसे हथेली के बीच में रखकर चपटा कर लेंगे और इसकी एक मोटी सी पूड़ी बना लेंगे। आप चाहें तो इसे बेलकर भी ले सकते हैं। अब एक पेन या पेंसिल ले लीजिए, इसे ऑयल से ग्रीस कर लीजिए और इसे पूड़ी के बीच में रखिए और इसे इस तरह से फोल्ड कर लीजिए। किनारे की तरफ अच्छे से चिपका लीजिएगा और इसे बराबर कर लीजिएगा। और देखिए, सभी तरफ से बराबर करते हुए इसे हमने आयताकार शेप दिया है। अब पेन को निकाल लीजिए और ये देखिए, इसमें अच्छा सा होल हो गया है। इस तरह से इसके अंदर ग्रेवी अच्छे से भर जाती है और इसका शेप भी अच्छा आ जाता है। इस तरह से हमने ये दो पॉकेट बनाकर तैयार कर ली है। अब एक बर्तन में हमने डेढ़ गिलास पानी गर्म होने के लिए रख दी थी। पानी में उबाल आ गया है तो इसमें हम ये पॉकेट डाल देंगे और इनको कवर करके सात से आठ मिनट तक पका लेंगे। और सात से आठ मिनट बाद ये देखिए, ये अच्छे से पक गए हैं और फूल कर साइज में बड़े हो गए हैं। तो अब हम इनको निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे। और ये जो पानी है ना, इसे हम फेंकेंगे नहीं, इनका इस्तेमाल हम ग्रेवी में करेंगे। अब चलिए, जब तक ये ठंडे हो रहे हैं तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मिक्सर जार में हम लेंगे चार हरी मिर्चें, मेरे पास लाल मिर्चें थी वो मैंने ले ली है, एक इंच अदरक के टुकड़े, एक छोटा चम्मच जीरा, और दो चम्मच सरसों। मैंने पीली सरसों ली है, इसकी जगह काली सरसों भी ले सकते हैं। साबुत मसालों में हमने ली है एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, एक इंच दालचीनी के टुकड़े, सात से आठ काली मिर्च और दो से तीन लौंग। खड़े मसालों में जो आपके पास हो वो ले लीजिएगा। पाँच से छः लहसुन की कलियां डालेंगे और दो से तीन चम्मच पानी डालकर हम इनको महीन पीस लेंगे। दो चम्मच पानी हमने इसमें और डाला है और इनको एकदम महीन पीस लिया है। इनको हमने एक बॉल में निकाल ली है। अब इसमें हम डाल देंगे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कम तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी। इन मसालों को पेस्ट में अच्छे से मिला लेंगे। और ये लीजिए हमारा मसाला भी तैयार हो गया। अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। इधर ये बेसन के रोल भी अच्छे से ठंडे हो गए हैं, तो अब हम इनको काट लेंगे। तो देखिए इसकी मोटाई हमने आधी इंच से कम रखी है और इसे इस तरह से पतला पतला काट लिया है। और देखिए इस तरह से इनका शेप मछली जैसा आ जाता है और बेकिंग सोडा डालने से ये एकदम जालीदार बने हैं। तो चलिए अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए कढ़ाई में हमने तीन बड़े चम्मच तेल गरम कर ली है। इसमें हम ये एक एक करके पीसेस डाल देंगे और इनको मीडियम आंच पर उलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इन्हें बिना फ्राई किए हुए भी बना सकते हैं, पर फ्राई कर लेने से सब्जी का टेस्ट और बढ़ जाता है। और देखिए इनको मैंने थोड़ा लाल लाल फ्राई किया है और इनको फ्राई करने में तीन से चार मिनट का समय लगा है और ये बहुत ही क्रिस्पी हुए हैं। इनको आप ऐसे भी चाय के साथ खाएंगे ना तो ये बहुत टेस्टी लगते हैं। इस तरह से सारे पीसेस को हमने फ्राई कर ली है। अब जो कढ़ाई में तेल बचा है ना, इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच मेथी दाना। और जब ये हल्का ब्राउन हो जाए तो हम इसमें ये मसाले डाल देंगे। बाउल में लगे मसालों में हमने थोड़ा पानी डालकर ले ली है। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर भून लेंगे। और हल्का भुन जाने पर हम इसमें दो सूखी खटाई डाल रहे हैं। आप इसकी जगह आधा चम्मच आमचूर पाउडर या चाट मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। इससे सब्जी में टमाटर की कमी पूरी हो जाएगी और सब्जी का टेस्ट अच्छा आएगा। तो चलिए अब हम मसालों को कवर करके चार से पाँच मिनट तक पका लेते हैं। बीच-बीच में चलाते रहिएगा जिससे कि मसाले जले नहीं। और इन मसालों को अच्छे से भुनिएगा। मसाले जितनी अच्छी तरह से भुने रहेंगे ना, सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। और देखिए मसालों को भूनते हुए सात से आठ मिनट हो गया है। मसाले अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें ये बेसन वाला पानी डाल देंगे।
आधा गिलास पानी हम इसमें और डाल रहे हैं। एक चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे और थोड़ी सी कसूरी मेथी। इनका फ्लेवर सब्जी में बहुत अच्छा आता है। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और ग्रेवी में उबाल आने देंगे। और जैसे ही ग्रेवी में उबाल आ जाए तो हम इसमें ये पीसेस डाल देंगे और इनको कवर करके चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। और पाँच मिनट पकाने के बाद ये देखिए, ये हमारी बेसन की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार हो गई है। थोड़ा सा हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इनको सर्व कर लेंगे। आप देख सकते हैं ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है और ये एकदम मछली जैसे दिख रहे हैं। और ये इतने टेस्टी लगते हैं ना कि कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि ये besan ki sabji है और बिना टमाटर प्याज की बनी है। एकदम सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाले बनते हैं और नॉनवेज पनीर से कम नहीं लगते हैं। इनको आप गर्मा-गर्म रोटी, पराठे, चावल किसी भी चीज़ के साथ सर्व करिए, ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। और जो लोग नॉनवेज खाते हैं ना, एक बार ये besan ki sabji खा लेंगे ना तो वो नॉनवेज खाना भूल जाएंगे। ये इतने लाजवाब लगते हैं। आजकल बाजार में सब्जियां बहुत महंगी हैं दोस्तों, और ये सब्जी सिर्फ एक कप बेसन में पूरे परिवार के लिए बन जाती है। कम सामान में ये आसानी से बन जाते हैं, तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो दोस्तों ट्राई करिए, उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिएगा। और रोज़ नई इनोवेटिव रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।